कि ही गाईज देखो आज हम डिसकस करने वाले हैं टाटा गुरूप के एक बहुत बड़े स्टॉक के बारे मतलब बाजार का बहुत बड़ा हाथी बन चुका है मतलब हम बोले तो टीस जो आईटी सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है टाटा गुरूप के वह है टीस टाटा कं मुनाफ़र निकाल के दिये जा रहा है भाग तो ऐसे रहा है मानो कि मतलब इसके आगे कोई है ही नहीं मतलब बहुत स्पीड भाग रहा है यह तो आप चौक जाओगे तो विडियो स्टाट करने से पहले मैं आपको बता दूँ मेरा ये सकेंड यूटुप चनल है जिसका न नहीं करना है और खुद का research और अपने financial advice से कंसर्ट जरूर करें किसी के ऊपर blindly believe ना करें हाला कि किसी पे मतलब मुझ पे भी एक बार अपना research जरूर करना है कि ये channel किसी भी चीज़ के लिए आपको responsible नहीं होता तो सबसे पहले start करते हैं shareholding pattern से अभी देखो foreign domestic वाले दोनों यहां पर है foreign domestic वाले का होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता क्योंकि वह अच्छे company को सूंके पहचान लेते हैं अब देखो तो लगभा 2020 मार्च से 44% है अभी यहां पर आपको सेम दिखने को मिला लेकिन अब देखो यहां पर हम देखेंगा भाई इसका चार्ट वगर आम देखने कोसिस करेंगे तो सबसे पहले देख लेते कंपनी में क्या-क्या यह है जो स्ट्रिंथ है company is virtually debt free अच्छी बात है company आपको debt free देखने को मिले company has a good return on equity track record आपको बताया जारा of 32.25% के आसपास the company has effective जो cash एक company के पास वो काफी ज़्याद़ effective conversation ratio आपको देखने को मिला और उसके बाद यह मैंने आपको क्या दिखा है strength अब strength के साथ साथ weakness भी होती है भाई है कि नहीं है अब यहां पर देखो weakness limitation तो यहां पर कुछ भी ही नहीं है कुछ भी limitation यहां पर है ही नहीं मत्तब सुचो कोई भी ऐसी company है जिनका कुछ ने कुछ प्राब्लम होते रहती है है कि किसी भी ची कोई भी perfect नहीं होता nobody can be right 100% all the time थे nobody can be right all the time इस वजह से अब इसका quarterly result अकर हम देखेंगे तो net sales देख लेते हैं पहले 2020 में आपको मार्च में यह क्यों दिखा रहा हूं क्योंकि लास्ट टाइम मार्च में कोविड आया था इसका impact आपको यहां पर देखने को मिला था क्यों 438 के आसपास फी देखें लॉस हुआ था कितना 400 के आसपास 38 करोर के आसपास नुकसान देखने को मिला लेकिन फिर next में यहां पर 89 और फिर देख सकते है 256 के आसपास मतलब यहां पर थोड़ प्रावलम हुआ नहीं तो कंपरी ने यहां से जो जोर सुद लगा के प्रॉफिट करना स्टार्ट हुआ काफी एचा प्रॉफिट देखती हुआ नजरा है यह मैं आपको net profit की बात करा हूँ रेविन्यू की बात फिर भी नहीं लेगें लेना पड़ जाता लेकिन यहां देख सकते हैं total reserve तो company के पास reserve काफी अच्छा पड़ा हुआ है मैं डिसकस कर रहा हूँ टाटा एलक्सिक के बारे में देखो यह stock मैं आपको बता देता हूँ मतलब टाटा ग्रूप की है अच्छी company है मतलब टेंचन से service ने कितना return दिया लगबग 2,400% का return दिया 2400% का return दिया किसने TCS ने आप खुद ही देख सकते हो देखो आपको बड़ी company चाहिए या फिर बड़ा profit चाहिए देखो मेरे हिसाब से ज्यादा profit लेना better होगा भाई देखो क्योंकि हम stock market में किसी company के तरफ जैसे होते हैं election में खड़े होते हैं बाई कि हाँ हम ये party के तरफ हैं वो party के तरफ हैं लेकिन आप रहोते को बाई election जब भी होता है तो ये एक तरफ ये party के होते हैं एक तरफ ये party होते हैं आप दोनों में से किसी भी party के side वाले हो लेकिन benefit आपको नहीं होगा benefit उनको होगा जो जीतने वाले है वो आपको अपने finger पर न चाहने वाले हैं आप तो जनता हो जीत गया है तो भी गया है और हार गया तो जनता लोग हो क्या हो तो थोड़ा बहुत खिला पिला देते हैं उसकी बाद जो बड़े-बड़े नेता हो तो वही देश चलाते हैं तो लंबे समय में काफी अच्छा सब्सक्राइब लेकिन परोब्लम क्या समझने के कोसिस करेंगे अब पर ओषबा स calling कि वाहां पकर शॉड़ान की बात करते हो तो इस्टाट हो और नीचा आ है देख सकते लूग्वें आपको 15血 का स्टाज आपको मिला कितने 500 म कितना पर संटाइब जेखने में का कंपनी में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिलीथी, देखो कितने बड़ी गिरावट देखने को मिली भाई तो लगवा 58% मतलब काफी जादा 60 to 65% तक कंपनी में गिरावट देखने को मिलीथी, मैं आपको बोलू तो राके जुन-जुन वाला ने भी इस टाइम पे उन्होंने माल बेज दिया था इस टाइम पे इसलिए बोलता हूँ कि जब गिरावट होती है तो सभी लोग बोलें कि भाई कमपनी अच्छी नहीं है लेकिन जब स्टॉक भागना स्टार्ट करेगा तो बुलेंगा भाई कमपनी बहुत अच्छी है और जब कमपनी अगर आपने यहां पर खरीद लिया कमपनी गिर जागा तो बुलेंगा भाई आपने हाई वैल्यूशन पर था कमपनी आपने बताया लेकिन वही कमपनी अगर यहां से और और 50% दोट जा तो बहुत सॉलिड था इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ भी न उनको लग रहा कि यह है लेकिन वोट जब मिल जाता है तो बात खत्तम हो जाती है उसी तरीके से जब यहां कमपनी प्रॉफिट दे रही है तो उनको लग रहा कमपनी अच्छी है लेकिन यही कमपनी लॉस देने लगते है तो उनको कमपनी लगता है कि बकवास है लेकिन मै देख सकते हैं यहां पर इन्हों क्या बता है be fearful when other are greedy सभी है and be greedy when other are fearful आपको लगता नहीं कि भाई यह लाको रुपया का मतलब knowledge दिया जा रहा तो मैं आपको वह भी दता दूंगा सभी है इन्होंने बता है कि be fearful आपको डरना चाहिए जब सब लोग लालच कर रहे हैं मार्केट में लेकिन आपको यहां पर देखने हैं आपको लालच करना चाहिए कब जब सब लोग डर रहे हो तब इसका नहीं समझ मैं अभी आपको समझा दूंगा यह देखे यह टाटा एलकसे के बारे मैंने वीडियो बनाया था यह काफी पहले की बात है यहां पर देख सकते हैं लगबग एक साल हो चुका था केवल आट से नौ सो लोगों ने केवल वीडियो देखा था तब भाई मतलब मैं आपको बलूँगा केवल दस सजारी सब्सक करें हर जगा से मतलब अभी तक नुकसान देखने को मिलाता है इसलिए आप मिलेगा प्रॉफिट अब यह देखो परफिक्ट भी में बताया जा रहा देखो पूरा प्रूफ दिखा दूना तो आपको भी लगए क्या सही और क्या गलत है वीडियो आपके सामने प्ले करूं अभी भी आपको मुनाफ़ा देने वाला अगर आपने नहीं खरीदा तो खरी सकते हो भाई आपको पहले बताया जा रहा है यहां तो स्टॉक का नाम यहां पर देख सकते हैं दोस्तो टाटा का है और एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कितने रुपे चल था तब भ बहुत ज़्यादा गिरावट आए लेकिन यह गिरावट हमारे लिए अपर्चुनटी है अगर आपने अभी भी नहीं खरीदा तो खरीद लीजिए इसका मैं आपको पास पर्फॉमेंस भी दिखा देखो अब आपने समझ लिए मैंने क्या बोला यह स्टॉक मैं आपको का देखोगे तो भाई देखलो मैंने आपको बोला था ना यह दो 1500 रुपीज तक यह स्टॉक गया था और आया कितने था तो 600 रुपीज तक यह स्टॉक गिर चुका था और 600 से जैसे रिकवर करना के स्टार्ट किया 800 के आसपास तो यह स्टॉक मैंने आपको बताए देखो भ मैं आपको बताना चाहता हूं टेक्निकली और फंडमेंटली के पीछे ही नहीं भागना चाहिए अगर आपको लगता है टेक्निकली फंडमेंटली तो आप भी कॉमेंट में explain कर सकते हो किस तरीके से explain करना चाहिए मुझे तो वही language समझ में आता है जहां पर profit देखने को मिलता वह language समझ में आता है जहां पर आपको लॉस देखने को मिलता अब आप बात करते हो टेक्निकली की फंडमेंटली की तो वह भी सही है लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं उससे भी हटके दुनियादारी है अब आज के डेट में भी देखना चाहता हूं तो इन्हों में लगबग 10% सौरी 10% इन्हों ने इस कंपनी में क्यों इनके पास नहीं बहुत सारे यह बोलते हैं और कुछ भी नहीं ता यहां पर कहां आया फंडमेंटली टेक्निकली कभी कभी क्या होता ना कि बाहार दुनि यहां को भी देखना बहुत जरूरी होता है और अगर आप इसी तरीके से बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो काफी अच्छा अगर आप प्रॉफिट करना चाहते हो मतलब मालीजे कि मैं आपको क्या बलो इन्वेस्टमेंट के लिए ट्रीडिंग के लिए ने तो आपको कॉंटक्ट कर लेा जाएगा अगर नहीं किया गया तो नीचे दिए गया वाट्सअप नमर पे आपको आपको वाट्सएप कर दीजिया आपको कॉंटक्ट कर लिया जाएगा कोई भी इसके साथ नहीं होगा, आगे पीछे कोई भी नहीं हो, कल के डेट में अगर यह मुसिवत भी पड़ जागा तो कोई भी नहीं देखने जागा, हाला कि पता है सभी को मुसिवत में help करना चाहिए, लेकिन कोई नहीं जागा, क्यूँ भाई इसके पास है नहीं में, ज अच्छी है लेकिन अगर लॉंग टम के हिसाब से देखते हो तो और आपके अंदर अगर एक बेर केपासिटी है तो क्या अब मतलब जब होता है जब मार्केट नीचे गरता तो क्या आप अपने आपको संभाल सकते हो पेशेंस रख सकते हो नहीं रख सकते हो तो आपको रखन बड़ोगे हम यहां मूवी नहीं देख रहे हैं इस वज़ेस मैं बोलाओं सोच समझ के काम करें और कल के डेट में ऐसा ना कि किसी और के उपर ब्लेम ब्लेम अपने उपर ज्यादा रिस्क लेना सीखना पड़ेगा